रहीम। अभी हम करेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री का part two. We are doing exercise 5.1 page hundred. ये मैथमेटिक्स का हम कर रहे हैं फिफ्थ चैप्टर, इसका नाम है FactorizationEx5.1 class9 की ये बुक है, पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड। यह है A square over B square minus two plus B square over A square. इसको जो है ना हमने फैक्टराइज करना है, तो ये हमें नज़र आ रहा है कि मे बी हमारे पास जो ऑप्शन है हमने वो देखने हैं। हमने आपको पहले भी बताया है कि ये जो चैप्टर है फिफ्थ चैप्टर, इसमें आपने जो एक्सप्रेशंस दिए होंगे उनको पहले अंडरस्टैंड करना है कि इसमें क्या-क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं। कोई फार्मूला लग सकता है या कॉमन निकल सकता है, ये कंप्लीट स्क्वायर बन सकता है, ये क्या हो सकता है, ठीक है। तो इसमें हमें कोई कॉमन नज़र नहीं आ रहा, तो हम इसका इस हम देखते हैं कि ये किस चीज़ का कंप्लीट परफेक्ट स्क्वायर बन सकता है कि नहीं बन सकता। तो हम ये देखते हैं कि ये जो है इसको हम as a A over B whole square लिख सकते हैं, ठीक है। और ये जो है इसको हम लिख सकते हैं B over A whole square. तो ये हम ट्राई करते हैं कि A minus B whole square उस तरह का ये चीज़ बन जाए। तो ये क्या है, ए स्क्वायर है, ये क्या है, ये बी स्क्वायर है, ठीक है। ये चूँकि माइनस है तो माइनस टू फार्मूले का होगा इंटू ए, ए क्या है, ए ओवर बी, और बी क्या है, बी ओवर ए। क्या होगा, ये इससे काट सकता है, ये इससे काट सकता है, तो क्या आएगा, माइनस टू रह जाएगा। ये क्या है, ये माइनस टू ही है। इसका मतलब यह है कि ये A minus B whole square उस फॉर्म में ये है। तो क्या करेंगे, A minus B whole square कैसे करेंगे, ए क्या है, ए ओवर बी ए है, माइनस बी क्या है, बी ओवर ए, तो इसका ये स्क्वायर है, ठीक है। इसको हम टू टाइम्स लिख सकते हैं, A over B minus B over A into A over B minus B over A. यही हमारा आंसर है।